Hello guys, welcome back to another Indian bike driving 3D video. तो आज की वीडियो में फिर से हम लोग इसके मिथबस्टर्स को कंफर्म या बस करने जा रहे हैं। और हमारा पहला मिथ ये है कि जुरासिक पार्क से अगर बिग डायनासोर अपने हाउस के पास बुलाते हैं हम लोग तो डायनासोर हमें नहीं मारता है। तो इसलिए मैं आ चुका हूँ जुरासिक पार्क में बिग डायनासोर के पास और इसको लेके चलते हैं हम लोग हमारे न्यू घर की तरफ। और जब तक मैं इसको वहाँ पे लेके जा रहा हूँ तब तक आप जाके यार वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मेरे घर के पास मैं आ चुका हूँ भाई, डायनासोर भी जस्ट पीछे हमारे। अब मेरे को भाई जल्दी से जल्दी अपने घर के अंदर पहुंचना है, या फिर यहाँ भी ये काउंट हो जाएगा, लेकिन तब भी हम लोग अंदर ही चल लेते ताकि अच्छे से हमें मालूम चल जाए। ये देखो मैं पूरा घर के अंदर आ चुका हूँ, डायनासोर भी घर के अंदर आ चुका है और अभी से ये मुंह मार रहा है और इसने मुझे मार दिया गाइस। तो ये पुराने घर जैसा नहीं है, हो सकता है अगर मैं ऊपर वाले फ्लोर पे जाता तो शायद मुझे ये नहीं मारता, लेकिन भाई ये मिथ बस्टेड है। हमारा अगला मिथ ये है कि हमर पिकअप में हम लोग बहुत सारी चीज़ें रखेंगे, लेकिन जब हम हॉर्स और डायनासोर रखेंगे ना तो हमारी हमर की स्पीड कम हो जाएगी, और जब डॉग रखेंगे तो हमर जंप मारेगा। ठीक है, तो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर रखने वाले हैं इस हमर के अंदर। पहले हम लोग रखते हैं साइकिल को, ठीक है, इसके पिकअप वाली जगह पे। साइकिल थोड़ी सी ऊपर आ चुकी है, थोड़ा सा और पीछे रख लेते हैं। अरे यार ये क्या हो रहा है, चलो आ गई। ठीक है, ये आ गई हमारी पिकअप पे। अब एक कार नहीं, सॉरी कार नहीं, बाइक डालनी है हमें, तो बाइक डाल के देखते हैं, बाइक भी आ गई है। अब चला के देखते हैं हम लोग कि ये लोग क्या अंदर रहेंगे या फिर बाहर गिर जाएंगे। पीछे की तरफ तो यार धकेलते हुए जा रहे हैं, लेकिन यार नीचे मत गिरना, बस अटक गई। नहीं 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 गई बाइक नीचे गई, एक साइकिल नीचे जाने वाली है, एक गई, ये दूसरी भी कूद गई। भाई ऐसा लग रहा है सब एक एक करके कूद रहे हैं बाहर। नेक्स्ट हम लोग रखेंगे ATV 2222 से आती है और देखते हैं क्या हमारी हमर इसको झेल पाती है क्या। ये तो बिल्कुल परफेक्ट अंदर रखी है, देखते हैं क्या ये भी बाहर कूद जाती है या फिर हमारे साथ हमर में बैठी रहती है। चलाते हैं आगे। भाई ये तो परफेक्ट फिट हुई है गाइस, ये हिल भी नहीं रही है क्योंकि मुझे लग रहा है बहुत अच्छे से हमने इसको रखा है ना, इसलिए देखो हिल भी नहीं रही है, तो ये सही है। नेक्स्ट हम रखेंगे दोनों जेट पैक 320 और 330 से। दोनों जेट पैक आ चुके हैं, लेकिन दोनों जेट पैक जो है वो हवा में है, तो क्या होगा गाइस, क्या ये बहुत ही आराम से नीचे गिर जाएंगे? चलाते हैं। नहीं गाइस हमारे जस्ट ऊपर ही है, थोड़ा पीछे पीछे खिसक रहे हैं, लेकिन ये थे मतलब पिकअप के ऊपर तो रखे थे। अब फाइनली टाइम है जानवरों को लाने का, तो सबसे पहले वेलोसिरैप्टर को बुलाते हैं। और ये तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है गाइस, ये तो गाड़ियों से बड़ा लग रहा है मुझे हमर के ऊपर, वैसे नॉर्मली नहीं लगता है। अब इसको चला के देखते हैं। भाई ये तो अच्छे से बैठा है बिल्कुल, लेकिन मेरी हमर जैसा कि मैं तुम्हें बोला गया था, इसका पता नहीं क्या हुआ गाइस, स्पीड कम हो गई है।
मगर क्यों?
ऐसा लग रहा है कि ब्रेक पड़े हुए, तो इतना ज़्यादा भारी है गाइस कि हमारी हमर जो है वो चल नहीं रही है। लेकिन इसको हम लोग बिठा के ले जा तो सकते हैं, लेकिन हम लोग अगले दिन तक ही पहुंचेंगे। अब हम बुलाते हैं हॉर्स को, और हॉर्स इतना बड़ा है कि ये तो अंदर आ भी नहीं रहा है। चलो एक लात मारी सीधा अंदर। इसको चला के देखते हैं क्या ये भी हमारी हमर को स्लो करता है। बिल्कुल गाइज, ये भी हमारी हमर को स्लो करता है। भाई जानवर बहुत ज़्यादा भारी हो रहे, मतलब गाड़ियों से ज़्यादा भारी हो रहे। लेकिन नेक्स्ट हमारा है डॉग, जो कि बहुत हल्का है, तो इसको रख के तो हम लोग चला सकते हैं, लेकिन ये ऊपर बैठेगा कि नहीं हमर के, हमें ये देखना है। ठीक है, तो फिर बुलाते हैं डॉग। ओ भाई ये क्या हुआ गाइस, यहाँ पे गलत हो गया। हमारी हमर तो जंप कर गई जैसा कि मिथ में लिखा था, लेकिन डॉग के लिए बिल्कुल सेफ नहीं है, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि जेसीबी ब्लास्ट करने से उसके फ्रंट और बैक वाले हैंडल ब्लास्ट नहीं होते हैं। ठीक है, तो जेसीबी बुलाते हैं हम लोग 6677 की चीट कोड से। गाइस ये आ गई हमारी बड़ी सी येलो जेसीबी। अब करते हैं इसको ब्लास्ट, आरपीजी निकालते हैं, मारते हैं जेसीबी के ऊपर, हो गई है ब्लास्ट। और आप देख सकते हो इसके कुछ कुछ पार्ट्स जो है ये अभी भी कलर में हो रहे हैं, मतलब कि ये ब्लास्ट नहीं हुए। और हमारे जो आगे का लोडर और पीछे का बकेट है ये तो बिल्कुल ही ब्लास्ट नहीं हुए गाइस। इसको हम लोग चला के देखते हैं क्या होता है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि आरपीजी मारते हुए ना साथ में हमें एंटर दबाना पड़ेगा, तो हम इसके अंदर बैठ जाएंगे। जैसे ये ब्लास्ट हो गई है, इन्फिनाइट हेल्थ तो लगा के रखना वरना आप आउट हो जाओगे। अब देखो इसको हम लोग चला के देखते हैं ना, तो ये आगे पीछे नहीं बढ़ती है, लेकिन इसके जो सारे पार्ट है गाइस, जितने भी बटन है ना वो काम करते हैं आगे पीछे और मुड़ने वाले छोड़ के। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो लोडर है, बकेट है, सब भाई हमारे जो लेग्स है ना ये भी काम करेंगे। तो सारे बटन काम करते हैं बस टायर छोड़ के। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ दिया है देवार्श रूपा भिंडा ने, और इनका मिथ ये है कि हम लोग को मून ग्रेविटी लगा के स्विमिंग पूल में जेसीबी स्पॉन करनी है, उसके ऊपर हेलीकॉप्टर स्पॉन करना है, फिर हम उसको उड़ा सकते हैं। तो ठीक है गाइस, मून ग्रेविटी लगा ली है मैंने, आ चुका हूँ मैं स्विमिंग पूल के पास। यहाँ पे हम लोग जेसीबी को स्पॉन करेंगे और इसके ऊपर हमर नहीं यार, हेलीकॉप्टर को स्पॉन करेंगे। मैंने गलती से हमर की चीट कोड डाल दी, हेलीकॉप्टर की 8000 है गाइस। तो ये आ जाएगी। फिर ये थोड़ी देर पता नहीं थोड़ा सा वाइब्रेट करती है जब तक हम लोग खड़े रहते हैं, और फिर हमें एंटर दबाना है। एंटर मैं दबाऊंगा हेलीकॉप्टर के ऑप्शन पे, क्योंकि जेसीबी का तो आया ही नहीं। ठीक है, अब इसको उड़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये तो उड़ ही नहीं रहा। लगता है मून ग्रेविटी लगाने के बाद भी भाई जेसीबी बहुत ज़्यादा भारी रहती है, क्योंकि हेलीकॉप्टर इसको उठा ही नहीं पा रहा गाइस। कैसे टो करेंगे हम इसको? पूरी जान लगा रहा है हमारा हेलीकॉप्टर, लेकिन यार इसको उठा नहीं पा रहा है। उठेगी उठेगी, उठा, थोड़ी सी उठी गाइस। ठीक है, हमने फाइनली स्विमिंग पूल के ऊपर तो इसको कर दिया और धीरे धीरे करके ये आ चुकी है हवा में। अब इसने भाई वाइब्रेट करना भी छोड़ दिया है, मतलब कि अब ये हो चुकी है बिल्कुल ही हल्की। अब हम इसको कहीं भी ले जा सकते हैं गाइस। तो फाइनली हमने जेसीबी को टो कर दिया है। तो आप भी ये ट्रिक लगा के कर सकते हो। और अगर आपको भी अपने ऐसे ही myths देने हैं तो भाई लिंक दी है डिस्क्रिप्शन में, वहां पे जाके आप अपनी वीडियोस अपलोड कर सकते हो अपने नाम के साथ।
और ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि आपके घूम रहे छोटे वाले कंटेनर को रोकना है कैसे भी करके। ये तो मिथ कम चैलेंज ज़्यादा हो गया लग रहा है, लेकिन अगर ऐसा बोला है कि रुक जाता है तो ठीक है, हम लोग चेक कर लेते हैं। ये है हमारा छोटा वाला मूविंग कंटेनर और अगर हमें इसे रोकना है ना तो इतनी हाइट पे तो मुझे लग रहा है जेसीबी शायद आ जाए। ये भी थोड़ा ऊंचा है, जेसीबी का शायद से फ्रंट लोडर या बकेट यहाँ पर आ सकता है और उससे हम इसको रोक सकते हैं। तो जेसीबी लेके आ चुका हूँ मैं इसके नीचे, ठीक है, उठाते हैं। भाई ये तो बहुत ऊंचा है यार, इतना ऊंचा तो ये भी नहीं जा रहा गाइस, अब कैसे रोकूं मैं? नहीं यार बहुत ज़्यादा ऊंचा है गाइस, हम लोग तो टच भी नहीं कर पाएंगे इसको। थोड़ा सा अगर मैं इसको हल्का सा भाई ऊपर नीचे करूँ ना तो वो भी देखो यार इसकी हाइट बहुत ऊपर है। एक काम करते हैं, पीछे वाले से ट्राई करते हैं, क्या लगता है आपको पीछे वाला पार्ट ऊपर जाएगा? उठा के देखते हैं हम लोग इसको, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और भाई, बस बढ़िया बढ़िया, और ऊपर हल्का सा। नहीं नहीं ये नहीं जा रहा अब इससे ऊपर तो। अच्छा अब इसको घुमाना पड़ेगा भाई, लेकिन ये कैसे रोकेगा इसको? अगर थोड़ा उल्टा होता ना तो शायद रोक देता मैं। ट्राई करते हैं तब भी लगा के इसको, और आ गया, हल्का सा टच तो हो जाएगा, ठीक है। रुक रही है क्या? रुक रही है गाइस शायद से, देखो स्लो हो गई है मुझे लग रहा था। और हाइट चाहिए हम लोग को यार, वो कैसे लाएंगे मुझे? अरे आइडिया आ गया, आ गया गाइस, ये हमारे लेग्स है ना, इससे मैं ऊपर कर लेता हूँ अपने टायर को। ये अब आ गया ऊपर, अब रुक जाएगी, ये रुक गई गाइस, रोक दिया हमने भाई फाइनली। मैंने देखो मूविंग कंटेनर को रोक दिया है गाइस। नीचे आके दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखो हमने फाइनली मूविंग कंटेनर को रोक दिया है जेसीबी से, और अब ये हिल सकती नहीं है, क्या पता टूट के ही बाहर आ जाए थोड़ी देर बाद। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अगर हाउस कलर भी लिखोगे तो भी हाउस का कलर चेंज हो जाता है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
इनका मतलब ये है कि हाउस कलर स्पेलिंग, मतलब कि हम लोग लिखते हैं कि COLOR, ये कह रहे हैं कि COLOUR लिखेंगे ना तब भी हो जाएगा। तो हमने कभी ट्राई किया नहीं है, देखते क्या ऐसा हो सकता है, क्योंकि दोनों स्पेलिंग ही सही रहती है। हाउस कलर मैंने लिखा गाइस और इससे भी चेंज हो गया भाई, ये तो मुझे सच में पता ही नहीं था। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अगर हम लोग मिनी जेट पैक लेकर ट्रेन में जो डोर खुला है वहाँ जाएंगे और चिपक कर एग्जिट करेंगे ना, फिर देखो मैजिक। ठीक है गाइस, तो हमारा एक डोर खुला है ट्रेन में पीछे वाली तरफ। हम लोग क्या करते हैं कि जेट पैक लेकर उस गेट के पास जाते हैं और एग्जिट करते हैं, तो हो सकता है हम लोग भाई अंदर चले जाएं ट्रेन के, समझ रहे हो आप? ठीक है, तो ये मैंने एग्जिट किया और इसने मुझे पार फेंक दिया। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि ये गेट जो है वो टेढ़ा है, तो मुझे कहीं और से एग्जिट करना चाहिए शायद। फिर से करते हैं हम लोग थोड़ा इस बार दूसरी साइड से, है ना, क्योंकि वहाँ पे तो हम लोग नहीं जा पाए, यहाँ पे भी नहीं जा पाए यार, मतलब शायद हम इसके अंदर नहीं जा सकते हैं क्या?
Once more, once more.
दूसरी साइड से ट्राई करके देखते हैं हम लोग, क्योंकि ये वाली साइड पे ना गेट भी सही है गाइस। अंदर का सीन देखो यार आप, अंदर हम लोग जा तो सकते हैं भाई, जगह है आराम से और कितना अच्छा दिख रहा है, लेकिन हम लोग जाएंगे कैसे वही सोचना है हम लोग को। ठीक है गाइस, तो करूँ एग्जिट फिर?
करते हैं हम लोग। ये किया भाई, इसने भी बाहर फेंक दिया यार, तो ये मिथ बस्टेड है। तो अगर आपको ये मिथ्स अच्छे लगे तो भाई वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आप में से बहुत लोगों ने सब्सक्राइब बटन दबाया नहीं है, बहुत वीडियो आप लोग मिस कर देते हो। और कमेंट कर देना अपने अच्छे अच्छे मिथ्स गाइस, ताकि हम उनको ले अगले मिथ बस्टर्स की वीडियो में। और मेरी पिछली वीडियो आपको देखनी हो indian bike driving 3D की, तो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रही होगी, देख लो दबा के।